हेलो बच्चों, कैसे हो? मैं अमर सर स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel Gravity Classes में। हम इस चैनल में कुछ बुक्स का रिव्यू लाते हैं, फिजिक्स और मैथ्स से रिलेटेड टॉपिक्स लाते हैं, लेक्चर्स लाते हैं और सम टाइम कभी-कभी आपसे मोटिवेशनल बातें भी हो जाती है, कुछ टॉपिक पे बात हो जाती है, स्पीच हो जाता है। तो बस यही सब हमारे चैनल में देखने को मिलता है। तो आज फिर आपके लिए एक बिल्कुल डिफरेंट टाइप का बुक लाया हूँ। शायद बहुत फेमस नहीं है, बट मुझे ये बुक बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही बढ़िया लगा। ये बुक्स कई दिनों से, कई सालों से मेरे पास पड़ा हुआ था, एक दो साल हो गए ये बुक्स मेरे पास पड़ा हुआ था। पर एक दिन मैं जब क्लास ले रहा था तो मुझे कुछ न्यूमेरिकल की ज़रूरत पड़ी किसी बच्चे को पढ़ाने के लिए, उसको देने के लिए, और मेरी जो बुक थी वो मिल नहीं रही थी जिससे मैं पढ़ाता हूँ। तो मुझे वो बुक दिखा और फिर मैंने उस बुक से पढ़ाना चालू कर दिया और कुछ क्वेश्चंस दिए। फिर मैंने देखा वो बुक तो बहुत ही शानदार है। तो आइए चर्चा को शुरुआत करते हैं, इस बुक की रिव्यू करते हैं और सस्पेंस को, रहस्य को हटाते हैं कि भाई कैसा कौन सा बुक है, देख लेते हैं। जी हाँ, ये बुक जो है ना, shivlal physics, shivlal physics। Actually मैं मध्य प्रदेश में हूँ, भोपाल शहर से अभी तत्काल। तो यहाँ के जो एमपी बोर्ड है ना, वहाँ के बच्चों के लिए ये बुक था। एमपी बोर्ड, स्टेट बोर्ड के लिए था। जनरली मैं स्टेट बोर्ड को पढ़ा नहीं रहा था, कि बच्चों को पढ़ा नहीं रहा था, और हिंदी मीडियम में भी शायद आता था। लेकिन अभी कुछ समय से सारे स्टेट ने एनसीईआरटी बुक को ले आया है, स्टेट बोर्ड में भी एनसीईआरटी बुक पढ़ रहे हैं। तो सारे बुक्स ने अपने जो बुक्स स्टेट बोर्ड के लिए बने थे वो अपने आप को मॉडिफाई कर रहे हैं, अपने आप को चेंज कर रहे हैं और एनसीईआरटी के, आ, के पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं। तो ये बुक ने भी खुद को मॉडिफाई किया है और अब ये एमपी बोर्ड के बच्चों के अलावा कोई भी बोर्ड के बच्चे, मतलब सीबीएसई बोर्ड के बच्चे बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए बुक है, फिजिक्स है, क्लास 11th के लिए है और पब्लिशर देख लेता हूँ, shivlal अग्रवाल एंड कंपनी, इसीलिए इसको shivlal बोलते हैं। shivlal अग्रवाल कंपनी है। और ये जो है आ, इनके जो राइटर हैं कोई डॉक्टर आर पी गोयल हैं, M S C P and P H D हैं फिज़िक्स में, और सेंट जॉन्स कॉलेज आगरा है। और साथ ही साथ अनूप गोयल जी भी हैं इनके साथ को राइटर, और वो भी गोल्ड मेडलिस्ट हैं। और नीचे लिखा हुआ है एजुकेशनल पब्लिशर इंदौर, मतलब इंदौर में शायद इनका पब्लिश होता है, ये वहीं से पब्लिश होता होगा, इसलिए ये मध्य प्रदेश के बच्चों में ज़्यादा पॉपुलर है, राइट। और इसका जो हेड ऑफिस है ना वो आगरा में है, राइट, आगरा में। तो ये बुक है, तो मैं इसको ज़्यादा सीरियस नहीं लेता था, लेकिन जब इस बुक को देखा और पढ़ाया तो इस बुक की बहुत सारी खासियत नज़र आई, क्योंकि मैं सीबीएसई के अकॉर्डिंग चलता हूँ, पढ़ाता हूँ जनरली मैक्सिमम बच्चे। तो देखा तो देखिए सबसे पहले बुक का कवर वेरी नाइस, बहुत सुंदर है, बहुत अच्छे से दिया गया है। और जो कुछ पेज है ना, जैसे इंडेक्स हो गया एंड टॉपिक क्या क्या पढ़ना है, तो इनको बड़ा अच्छे तरीके से ये देखिए कलरफुल पेज में दिखाया गया है, राइट। इंडेक्स देखिए कितने कलर का इन्होंने यूज़ किया है और बताया है कि एक टॉपिक को पढ़ाने में कितने पीरियड लगेंगे, कितने मार्क्स के हैं, कितने मार्क्स आएंगे, टोटल मार्क्स कितने हैं, और अलग-अलग टॉपिक, टॉपिक के नाम के आगे कुछ डायग्राम भी उससे को रिलेटेड एंड कलरफुल। और पूरा इंडेक्स ना बहुत ही कलरफुल है, बहुत ही अट्रैक्टिव है, बहुत ही शानदार है। ये देखिए ग्रेविटेशन, तो एक ग्रेविटेशन में देखिए ये बंदा पैराशूट से नीचे आ रहा है। I think rotational motion में देखिए इन्होंने ये बहुत बढ़िया सा साइकिल का रिम दिखाया है मूव करते हुए, तो बहुत अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट है। ये देखिए हीट टॉपिक के आगे उन्होंने केतली दिखा रहे हैं जिसमें वाटर गर्म हो रहा है, हीट रिसीव कर रहा है, आ, ये सब सो बहुत शानदार। उसके बाद उन्होंने कुछ फार्मूले वगैरह दे रखे हैं। अब आइए प्रिंटिंग, प्रिंटिंग की बात मैं हमेशा करता हूँ, बहुत सुंदर, बहुत सिंपल, बहुत अट्रैक्टिव, शानदार, स्पेसियस है। ये देखिए कचरा नहीं करके रखा है, स्पेसियस है, ठीक है। सिंपल लैंग्वेज का यूज़ हुआ है। और जैसे ही फिज़िक्स एलेवेंथ की चालू होती है, जो भी उसके रिगार्डिंग फार्मूला है गिवन है, तो पहला जो एलेवेंथ क्लास में आप जानते हो फिजिकल वर्ल्ड है, तो इन्होंने क्या दिया है, टॉपिक के बारे में दिया है। टॉपिक को इन्होंने जो एक्सप्लेन किया है, तो बहुत सारे टॉपिक को क्लासिफाइड करके बताया है, टॉपिक वाइज, पॉइंट वाइज इन्होंने एक्सप्लेन किया है। और सबसे अच्छी बात है ना, जितनी ज़रूरत है ना उतना ही दिया है, ना बहुत छोटा और ना बहुत फैला हुआ। ये देखिए इन्होंने अपनी फिज़िक्स का जो इंट्रोडक्शन है, फिजिकल वर्ल्ड है, इन्होंने सात से आठ पेज में ख़त्म कर दिया है और सारी इंपॉर्टेंट बातें दी हुई है। लेकिन उससे क्या इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी क्वेश्चन विद सॉल्यूशन। इस बुक ने एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन भी दिया है और तरीके से दे दिया है। तो जो बच्चे एन सीबीएसई वाले हैं बहुत आराम से ये बुक ले सकते हैं और उसमें कोई इशू नहीं है। उसके बाद इनका खुद का क्वेश्चंस भी है, कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी है, राइट। अब यूनिट एंड डायमेंशन आ गया सेकेंड एक्सरसाइज। तो उसे देखिए यूनिट एंड डायमेंशन एक दो तीन चार पाँच छः six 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 seven eight nine, लगभग फिफ्टीन पेज में इन्होंने कंप्लीट किया है विथ वेल एग्जाम्पल, बहुत अच्छे एग्जाम्पल के साथ। और सबसे अच्छी बात जो है मैं देख रहा हूँ, एग्जाम्पल के साथ उन्होंने सॉल्व एग्जाम्पल भी दिया है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस भी दिया है और लास्ट में समरी भी दिया है। और हाँ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी दिया है। जैसा कि सीबीएसई का पैटर्न चेंज हुआ है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बहुत आने वाले हैं, तो इन्होंने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी दिया है, वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन भी दिया है, क्वेश्चंस उन्होंने जम के दिया है, easy type question, medium level type question, NCERT के सारे क्वेश्चन एंड सॉल्यूशन, एवरीथिंग, हर चीज़। यस, आपने शायद नाम नहीं सुना होगा, मैंने भी ज़्यादा नहीं सुना था, shivlal physics। तो इसमें कंप्लीट बुक दिखा मुझे, टू the point, her type के क्वेश्चन, एनसीईआरटी के solution, MCQ, numerical, printing quality अच्छी, टू the point बातें, फालतू का फैलावा नहीं, फालतू का इतना ज़्यादा टॉपिक को लंबा नहीं खींचा है कि भाई आपको लगे कि भाई कितना बड़ा टॉपिक है। और ये जो पब्लिशर है पीछे उन्होंने दे रखा है कि उनके और कौन-कौन से बुक आते हैं, तो केमिस्ट्री आती है, फिजिक्स आती है, बायोलॉजी आती है और मैथमेटिक्स भी आती है। तो मैं रेकमेंड करूँगा और दिल से रेकमेंड करूँगा इस बुक को कि आप इस बुक को ले सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं for board exam, for basic concept, for learning fundamental concept के लिए बोर्ड में अच्छे नंबर आ जाएंगे। आई I T Y I T के लिए नहीं है भाई, ठीक है ना। आई I T Y I T के लिए कुछ अलग बुक्स डिस्कस हम कर चुके हैं, वहाँ चले जाइएगा, ठीक है। बट कॉन्सेप्ट वगैरह बोर्ड लेवल बेसिक्स के लिए क्लियर है, बहुत अच्छी बुक है। और प्राइस की बात करें तो प्राइस कितना दे रखा है इन्होंने, देख लेता हूँ प्राइस। और भाई प्राइस कहाँ है, हम्म, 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 प्राइस मिल नहीं रहा है। ऐसे ये हमें तो फ्री में मिला है, उन्होंने दे रखा था हमें कोचिंग में आकर के। हाँ, तो ये है फोर थर्टी फाइव, चार सौ पैंतीस रुपये, फोर थर्टी फाइव। तो बहुत महंगा भी नहीं है और आप इसे ख़रीद सकते हैं। और शायद आ, पता तो नहीं है, पर आप देख लेना, हो सकता है ऑनलाइन भी अवेलेबल हो, तो आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हो। तो इस बुक को मैंने आप सबको रिकमेंड किया है और आप इस बुक को फॉलो कर सकते हैं और बहुत ही अच्छी बुक है, लोकल बुक है, बहुत फैलावा नहीं है, बहुत लोग नहीं जानते। तो मेरा काम है अच्छी बुक को प्रमोट करना, आपको आपके तक ये बात पहुंचाना। तो I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। बिल्कुल ही नई बुक के बारे में बताया, थोड़ा सा रिव्यू भी कर दिया है मैंने, और आप इस बुक को आराम से फॉलो कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। और कोई डाउट हो, कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट कीजिए। और हाँ, हमारे परिवार का सदस्य बनिए, हमारी टीम का सदस्य बनिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जल्दी ही आप लोगों के लिए कुछ लेक्चर्स फिजिक्स और मैथ्स का आएगा। स्टार्ट किया था पर अभी पूरा फोकस नहीं बना है, प्रॉपर तरीके से नहीं लाया हूँ लेक्चर्स को सिस्टमेटिक तरीके से। इस बार लाऊंगा तो पूरे सिस्टमेटिक तरीके से एक एक क्वेश्चन के साथ। तो आइए कुछ नया करते हैं, कुछ सीखते हैं, कुछ जानकारी हासिल करते हैं और एजुकेशन को बहुत ही आसान बनाते हैं। जो बच्चे ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते हैं फीस वगैरह, वो तो ज़रूर जुड़े, उनके लिए कुछ ना कुछ करता रहूँगा। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो के साथ, मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तो अभी के लिए बाय बाय बाय।